Gyanmoti group presents.
ये मुरली है 25 जनवरी उन्नीस सौ चौहत्तर की। इसमें बाप दादा ने कहा कि अभी आप बच्चों को आत्मा के सभी गुणों का अनुभव कराना है, गुणों की डीपनेस में जाना है, केवल वर्णन नहीं करना। जैसे कहते हैं ना कि आत्मा आनंद स्वरूप है, आपके द्वारा वो आनंद स्वरूप का अनुभव होना चाहिए। फिर बाबा ने कुछ स्थूल वस्तुओं का उदाहरण दिया। देखो, जैसे मिश्री होती है तो मिश्री से मिठास का अनुभव ना हो, क्या ऐसा हो सकता है? एक गिलास पानी में नींबू का रस थोड़ा सा डालें और उसमें खट्टापन ना आए, क्या ऐसा हो सकता है? ऐसे बाबा कहते कि एक तरफ आप कहते हो कि हम आत्मा ही आनंद स्वरूप है, शांत स्वरूप है, तो उस चीज का अनुभव होना चाहिए ना, और वो अनुभव फिर औरों को भी कराना चाहिए। तब बाहर वाले आपके पास आएंगे, बाबा का बनेंगे कि यहाँ तो इतनी प्राप्ति हो रही है। लेकिन ये कब होगा? जब हम अनुभव के सागर में समाएंगे। फिर बाबा ने रिजल्ट सुनाया। बाबा ने कहा कि बच्चों ने अनुभव किया तो है, परंतु बहुत थोड़ा किया है। जैसे कहते हैं ना, चख कर देखा है। अब आप सोचिए, कोई बहुत अच्छी खाने की या पीने की चीज होती है और आप किसी के यहाँ गए, वो आपके सामने एक चम्मच लेकर आया, चखा कर चला गया उस चीज को लेकर, क्या अच्छा लगेगा? खाएं तभी तो अनुभव होता है, तभी तो आनंद आता है। बाबा ने कहा ऐसे ही जब तक आप इन गुणों के अनुभव के सागर में नहीं खोएंगे, तब तक आपको आनंद नहीं आएगा, तब तक अनुभूति नहीं होगी, ना आपको होगी और ना औरों को करा सकते हैं। ठीक है, बाबा ने होमवर्क दिया, अब ये प्रैक्टिकल करना है।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।